दिल्ली का पैसा दिल्ली से आ रहा है मेरे चनावक शेतर में एक पंचायत में एक करोल रुपे दिया गया है और एक पंचायत में मुक्यमंत्री ग्रामिन शड़क योजना जो मेरे चनावक शेतर के लिए धाई करोल मिलता था धाई करोल पूरे चनाव मेरी शत्तर पंचायता दो नगर पिंचायत को मिलना था वो भी दो पिंचायतों में ही धाइक रोड पूरा सिमट गया है आने वाले समय में मैं प्रमान के साथ हर घर के लिए हर आदमी तक वो सारी संचने वो सारे टेंडर और मैं आज कह रहा हूं मेरी सिरकार जिस दिन भी हिमाचल प्रदेश में ब सकाना है जिन्होंने इस तरह से प्रष्टाचार किया यह दो पंचायते बताएगे जहां पर पैसे यहां बात कर रहे हैं पंचायत का नाम लेना उचीत नहीं है पर उसमें भी एक ही परिवार को फायदा हो रहा है एक परिवार को सारा पैसा सड़क बन रही है और अधिकार को भी आने माले अगर अभी 24 में हमारी सरकार बदली तो मैं वीजिलेंस का चौकीनी थाना चपाल में खोलूंगा कुछ रधिकारियों को उसके बाद सारी कारवाई करूं सर आपने अपने सबोदन में भी कहा था कि MLA तो दूर की बात वार्ड मेंबर भी नहीं बने लिया जाएगा सरी बात आपने किसको कहीती इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी जरूर लेगे जो एंकारी है जिसने चपाल की जनता को तरफाया है जिसने चपाल की जनता को तंग किया है जिसने इस शाद दोई सब बदले की बावना से चपाल की जनता को हरास किया है उसको मैं दावी से बोलता हूं अभी भी बोड़ रहा हूं कि जब तक मैं जीवी तो उसको कहीं भी किसी भी पत्पन नहीं बनने दोगा पिछले कल चौपाल के विधायक बलवी सिंग बर्मा ने बड़े आप पर हमले बोले हैं हलाकि उन्होंने सीधे तोर पर कहा कि चौपाल का पैसा एक पंचाइज पर खर्च किया करोड रुपिया और साथ मैं एक बहुत बड़ी बात उन्होंने ये भी कहिए कि एक बार वो मेंबर बन के दिखाए क्या कहना चाहेंगे इस तरह की कुछ बड़े सब्द उनके द्वारा कहे गए कल एक आप जिनकी बात कर रहे हैं विधायक लोगों के बीच वो जाते नहीं है लोगों को जो उन्हें जूटके सपने पिछले 11 साल से दिखाए थे उसमें वो एक्सपोज हो गए हैं और जहां तो को बात बोलते हैं कि कहां क्या हुआ विधायक जी को अपने गिरेवान में जहांक के देखना चाहिए जिस दिन हमने उ हवदावली का ध्यान रखे आरव प्रत्यारव राजनिती में लगते रहते हैं पर जिस दिन वो बहुत ज्यादा ये बेतुकी ब्यानवाजी करने शुरू कर देंगे तो उसके बाद बिलकुल त्यार है हर एक्शन का उत्रहीं बड़ा रियक्शन होता है जी हाँ कलोनों ने एक बियान में ये भी कहा है कि सेंटर से जो पैसा आया था डिजास्टर्स के मुनेजमेंट से जो पैसा मिला था वो महतर दो पंचाईतों में सबसे ज़़ादा खर्चवाए इस तरह का आरू पनों ने लगाया है ँलांकि ये कलियर नहीं किया कि वह पं हो चुकिए उन्हें दस साल से जूटी बोला गयारा साल से लोगों को ठीक है वो अपनी कामियाबी बताएं लोगों को मैंने तो चुनाओ हारा है और जो उन्हें उलट सुलट बाते किये 21000 लोग हमारे साथ खड़े आप उनकी भी तोहिन कर रहे हैं और माननी यह विदायक सा लोगों ने वोट डाला है उनके खिलाफ वह चपाल की जंता को मुर्ख नहीं बना सकते इस बात का वो धिहान रखे ऐसी ऐसी शब्दावली का प्रियोग ना करें जिससे उनको डिफेंसिव नहीं होना पड़ेगा अब वो एक पार्टी के अंदर एक परवक्ता की पद्व भी है ऐसा नहीं कि उनको राज प्रवक्ता पद्वी छोड़ना पड़े